अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लीजेगा अगर यूसफुल रहेगा तो वीडियो को लाइक सिरूर कीजेगा और आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं मेरा हैंडल है मॉनिका.yadav9111 तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो तो आज मैं आपके साथ रिव्यू करने वाली हूँ एले टिन की लास्टिंग ग्लो फांडेशन यह काफी देर पहले लॉंच हो चुकी है यह मेरे पास शेड है कोरल और कोरल शेड में मैंने बहुत सारी वीडियो सर्च की लेकिन किसी ने भी कौरल शेड का रिव्यू नहीं किया हुआ था यह चार शेड में अवेलेबल है परल मार्बल शेल एंड कॉरल तीनों शेड के रिव्यू भी देखेँ करके और कि तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी पैकजिंग की यह एक ग्लास बॉटल है जैसे लाकमेका बॉटल आता है उतना ही यह मेरी हतेली तक आता है इसके बीच में आपको कोई भी स्पैचिला नहीं मिल रहा है आपको इस तरह से इसको अपने हाथ पे लेके ही यूज करना होग आपको 27 ml of product मिल रहा है यह 100 रुपीज की retail करती है आपको 100 रुपीज में ही मिलेगी बनी है 2020 में और आप इसको यूज कर सकते है 2022 तक देन यह oil free है इसमें vitamin E है यह water resistant है glow foundation made in India तो यह किस तरह से मेरे face में लाएगा shade matching है या नहीं आपको मैं भी बिता जेती हूँ तो आप यह देखिए यह बिल्कुल भी liquid ही नहीं है कुछ ज्यादा ही आ गया तो यह बिल्कुल भी liquid ही नहीं है आप देख सकते हैं यह cream base foundation है एक तवांसे एक साइट पर आपको मैं अपने apply करके दिखाऊंगी ब्रेश की मिल्क से कोरल शेट में मैंने सिर्फ एक ही जो वीडियो है वो देखा था और वो किसी और ही language का था किसी और ही लेंग्वेज की वो यूट्यूबर थी और उन्होंने इसका किया था तो शेट तो मैंने देख लिया था उसमें से बट मुझे कुछ समझ नहीं आ र प्राइगर के देखना चाहिए और पता लग जाए कि यह वाला जो शेड है वो डस की स्किन पर किस तरह का लगता है तो यह आप देख सकते हैं ब्लैंड बहुत ही इसली हुआ हो और आप देख लिजिए इसकी coverage कितनी है आपको second layer भी लगानी पड़ेगी ताकि आपके face पे इसली यह blend तो हो रहा है बट अगर आप लगाएंगे तो बहुत सारा product आप जो sponge है वो भी absorb कर लेता है इसली आपको इतना coverage अच्छा नहीं मिलेगा आपको लगी कि अपने foundation लगाया ही नहीं है अगर आपको natural coverage चाहिए तो आप sponge यूज कर सकते हैं तो आप आप देख सकते ह लगाने पर थोड़ा सा आपको coverage नजर आएगा मेरे face पे आपको इससे makeup remover से साफ करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नी पड़ेगी ज़रा सा आप पानी लगाएंगे और थोड़ा सा मलेंगे तो आपको foundation बहुत असानी से निकल जाएगा जो मेरा skin tone है वो yellow undertone में है तो इतन अच्छे से matching नहीं कर रहा है तो आपके skin थोड़ा सा pink undertone में है तो आपके साथ यह वहला shade बहुत अच्छे से जाएगा तो आपको foundation थोड़ा यूज़ करना पड़ेगा मैं इसको blend करने के लिए यूज़ करें अपना Puna store का buffing brush मुझे liquid foundation को या cream foundation को ब्रेश से ब्लेंड करना इतना अच्छा नहीं लगता है विपॉस आप स्ट्रीकी लुक देते हैं बट मेरे ये ब्रश काफी अच्छा इससे इतना स्ट्रीकी लुक नहीं आता है अगर आप इसको इस तरह से buffing मुष्ण में चलाएंगे और आप देख आपड़ेगा और अगर आप ब्रेश से लगा तो आपको इस तरह से पहली बार में ही मिल जाएगी मैं मेबिलीन में 3 30 शेड यूज करती हूं और L18 में मैंने ये शेड यूज किया है कोरल तो अगर आपको मेरे जैसा से ब्रेश से लगाएंगे तो ज्यादा अच्छा कबर से आप किसी भी कॉम्पैक्ट से सेट कर सकते हैं तो मैं आपको सही से बता देती हूं कि जो फॉंडेशन है अगर आपकी वाइली स्कीन है तो विंटर में आपके लिए अच्छा यूज हो जाएगा मैं यहां पे विंटर चल रही है दिसंबर का मन्त है तो आराम से मैं यू आपको अच्छा सा प्राइमर भी लगाना पड़ेगा अगर आपको लगेगा कि आपका फॉंडेशन स्टे करेगा तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है यह दो तिन घंटे के लिए शायद यह स्टेक कर जाए घर्मियों में फॉंडेशन यूज करना जाते हैं और अगर आपका पेली स्कें तो आप बिल्कुल सोच लिजी कि आप यूज नहीं कर पाएंगे क्यंकि आपके फेस पर आएगा स्वएट पूरा फूरा फॉंडेशन जो है बूंडिकल जाएगा बीगनर के लिए काफी अच्छा है कॉलज गोंगर्स जो की रोज फांडेशन लगाती हैं थो मेरे ये वीडियो आपके लिए यूस्फूल रहेगा अगर यूस्फूल रहे तो में चानल को सब्सक्राइब कर लिजेगा मैं मिलूंगे आपसे अपनी नेक्स वीडियो में तिल देन टेक कियर बाबाई